हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चेनल आज हम बना रहे हैं दही वड़ा इसे दही वल्ला भी कहा जाता है जो लोग तेल वाला या फ्राई किया हुआ खाना नहीं खाते हैं उरको ये रेसेपी बहुत पसंद आने वाली है इसलिए ये रेसेपी शुरू से आखिर तक देखे ये रेसेपी देखने के बाद आप तुरंत ही रेसेपी बनाना पसंद करोगे आपने मेरे चेनल को अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज लाइक शर और सब्सक्राइब करें और बेल बटन क्लिक कर दही वड़े बनाने के लिए मैंने एक कप मूंग डाल और एक कप उड़त की डाल अच्छे से दो के चार घंटे के लिए बिगो के रखी है अब हम दही वड़े को टेस्टी बनाने के लिए चटाके दार मसाला बनाएंगे एक पैन में मैंने 3 टीसपून जीरा, 1 टीसपून अजवाइन और 1 टीसपून शाबूद धनिया लिया है अब इसे सुनेरा होने तक भून लेंगे 2 मिनिट लो फ्लेम पे भूनने के बाद ये सुनेरा हो गया है क्याश का फ्लेम आओफ करेंगे और इसमें एक टीस्पून लाल मिरिज पाउडर, हाप टीस्पून हींग, एक टीस्पून चाट मसाला और हाप टीस्पून नमक और वलफोट टीस्पून जितना काली मिरिज पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ठंडा होने के बाद ग्राइन करके इसे साइड पे रख देंगे चार घंटे होने के बाद हमने जो मूंग दाल और उड़त दाल भिगो के रखी थी वो अच्छे से फूल गई है अब इसका पाणी निकाल देना है और इसे ग्राइन करना है मैंने मुंग दाल और उड़त दाल को छन्नी में छान लिया है और इसका पानी निकाल दिया है ग्राइन करते समय पानी की जरूरत पड़े तो थोड़ा पानी हम उस वक डाल सकते है मिकसर जार में बिगोई होई दाल को डाल देंगे और ग्राइन कर लेंगे इसका हमें स्मूध बैटर बनाना है इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और वापस अच्छे से ग्राइन कर लेंगे ये दही वड़े का स्मूध बैटर तयार है अब इसे हम एक बावल में निकाल लेंगे ये ध्यान रखे कि धहीवड़े का बैटर दरदराना रखे इसे बारिक पीसे इससे धहीवड़े एकदम सौफ्ट बनेंगे ग्राइन करने के बाद तुरांत पाच्छे मिनिट के लिए इसे लगातार फेटे लगातार फेटने से इसमें एर बबल्स तयार होंगे और ये बैटर एकदम फाइट और फ्लफी होगा जितने फेटेंगे उतने ये दईवड़े सौफ्ट बनेंगे मैंने इसे तीन-चार मिनिट तक फेट लिया है अब इसमें एक टीस्पून जीडा एक टीस्पून अद्रक की पेस्ट एक टेबल स्पून हरी मिर्च की पेस्ट और स्वादार नुस्रा नबक डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे वापस दो मिनिट के लिए फेटना है फेटने से ये एकदम हलका हो जाता है और इसका कलर भी चेंज हो जाता है दो मिनिट फेटने के बाद हम इसमें 1-4 टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे और एकी डायरेक्शन में अच्छे से फेट लेंगे आप इसमें इनो भी डाल सकते है लेकिन इनो बेकिंग सोडा से डबल डाले मतलब हाप टीस्पून डाले दही वड़े फ्राय करने हो तो इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फेटने से ही बैटर हलका हो जाता है अब ग्यास पे अप्पे पैन रखेंगे और उसे ओईल से ग्रीस कर लेंगे ग्यास का फ्लेम वान करेंगे और उसमें बैटर डालते जाएंगे दही वड़े का बैटर जादा ना गाड़ा हो और ना पतला बैटर मीडियम थिक होना जरूरी है इससे दही वड़े अंदर से एकदम जालीदार और हलके बनेंगे अब इसे लिड रखके दो पिनिट पकाएंगे अब तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसे पलटाएंगे आप देख सकते हो के वड़े अच्छे से फूल गए है इसका कलर भी सुनेरा हो गया है अब इसे पलटा के दूसरे साड़ से भी लिड रखके सुनेरा होने तक सेक लेंगे वड़े बनाती समय ग्यास का फ्लेम लो रखे जिससे वड़े अंदर से कच्छे नहीं रहेंगे वड़े तयार हो गए है अब इसे हम पानी में सोक करने के लिए रखेंगे एक बोल में गुर्णगुना पानी डालना है इसमें आधा चमच नमक और आधा चमच हिंग डालके मिक्स कर देंगे अब तयार किये हुए पानी में दही बड़े डाल देंगे और एक दिल गुंटे के लिए सोक करने रखेंगे मैंने अप्पे पैन को वापस ग्रीस कर लिया है और उसमें बैटर डालके सेकने के लिए रख दिया है पानी में सोक करने के बाद ये दही बड़े अच्छे से फूल जाते है और सॉफ्ट भी हो जाते है ये सेकंड राउंड के दही बड़े भी तयार है आप देख सकते हो के सोक किया हुआ दही बड़ा अभी बनाये दही बड़े से डबल हो गया है दही बड़े पानी में सोक हो रहे है तब तक हम दही बना लेंगे मैंने 400 ग्राम गाड़ा दही लिया है अब इसे छन्नी से छान लेंगे दही खट्टा नहीं होना चाहिए, खट्टा हो तो इसमें थोड़ा दूट डाल सकते है दही को अच्छे से छानने के बाद इसमें टेस के अनुसार नमक डालना है मैं इसमें शक्कर नहीं डाल रही हूँ, आप डालना चाहते हो तो डाल सकते हो मैंने सोक किये हुए दही वड़े को हलके हाथ से निचोड़के उसका पाणी निकाल दिया है अब इसे सर्विंग प्लेट में रखेंगे और वड़े पे दही डाल देंगे खजुर इमली की चट्नी डालेंगे और धनिया और पुदिने की चट्नी भी डाल देंगे आपको खजुर इमली और धनिया पुदिने की चट्नी बनानी हो तो इसके वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वो देख के आप बना सकते हो हमने दही वड़े का जो चटा के दार मसाला बनाया था वो भी उपर से हम डाल देंगे आप देख सकते हो कि दही वड़े कितने नरम और स्पंजी बने है आप ये दही वड़े खाएंगे तो मुमें जाते ही घुल जाएंगे इतने सॉफ्ट ये दही वड़े बने है ये रेसेपी आप एक बार जरूर ट्राइ करें और कैसी बनी वो कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें और बेल बटन क्लिक करें इससे मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाईल पे तुरंत आजाएंगे थैंक यू फर वाचिंग